नमस्कार मित्रों, मैं पंडित अखिल शुक्ल यूट्यूब के माध्यम से आपको एक बहुत अच्छे पौधे से अवगत करा देता हूँ। ये कचनार का पौधा, ये देखिए इसका ये फूल है, ये कलियाँ लगी हुई हैं। ये इसकी पत्ती, जितने भी प्रकार के कचनार होते हैं इसकी पत्ती बीच में से ऐसी कटी हुई मिलेगी। ये सब फ्लावरिंग स्टेज में आ गया है। ये सब देखिए कितने इसमें फली लगी, कलियाँ लगी हुई हैं। ये इसका फूल है, इतना सुंदर फूल है। ये इधर भी देखिए, ये सब इस समय फ्लावरिंग स्टेज में पूरा कचनार आ गया है। सड़क के किनारे आजकल बहुत लगा हुआ मिल जाएगा ये कचनार आपको। और ये जैसा इसका नाम है, आप सब लोग इसको अच्छे तरीके से पहचानते हैं कचनार को, क्योंकि आपने देखा होगा दशहरे के दिन इसकी पत्ती सोना पत्ती के नाम से एक दूसरे को देते हैं और दशहरा शुभकामना में इसको दिया जाता है। ये कचनार है, सब लोग इसको बहुत अच्छे से जानते हैं। जैसा इसका नाम है वैसे इसका काम है मित्रों। कचनार काया को कंचन करने वाला ये कचनार का पौधा होता है। ये ग्यारह प्रकार का कचनार होता है। इसमें सफ़ेद, पीला, ये लाल कचनार है। लाल सबसे अच्छा होता है और सफ़ेद भी सबसे अच्छा होता है। इसके कई अति दुर्लभ और चमत्कारी प्रयोग है मित्रों। ये अकेला पौधा आपके शरीर के समस्त रोगों को हरने की सामर्थ्य इस पौधे में है। सबसे पहले तो मैं आपको एक एक चीज़ बताता जाता हूँ। इसकी जो मोटे पौधे की आप छाल ले लीजिए, छाल का फांट, छाल का काढ़ा बना लीजिए। छाल का काढ़ा बनाकर पिलाने से, एक एक कप सवेरे एक कप शाम को पिलाने से शरीर में जितने भी रोग हैं, ये ग्राही होता है। इसमें एक विशेष गुण ये होता है कि शरीर के रोग को खींच के मल के माध्यम से बाहर निकाल देता है। इसमें यह विशेष गुण होता है। इसके फूल की गुलकंद बनाई जाती है। इसके सूखे हुए फूल ले लीजिए, फूल तोड़ के सुखा लीजिए, खूब गिरते हैं फूल इसके, और गुलकंद बनाते हैं। सूखे फूल की एक परत बिछा दीजिए, उस पर शक्कर मिश्री डाल दीजिए, फिर फूल बिछा दीजिए, फिर मिश्री और धूप में रख दीजिए। दस से पंद्रह दिन में ये गुलकंद बन के तैयार हो जाता है। दिमाग में कैसी भी अशांति हो, पेट में एसिडिटी हो, गैस हो, मल कोट को कोटबद्धता मतलब पेट में मल कड़ा हो गया हो, उसको भी ये पतला करके निकाल देता है। इसकी जड़ की जो फांट है, इसका जड़ का जो काढ़ा है, जड़ का काढ़ा आपका इसका लीवर, किडनी और रक्त शोधक है। किसी भी प्रकार से किडनी में तकलीफ़ है, लीवर में तकलीफ़ है, पेट में तकलीफ़ है, पेट में छाले हो गए हों, अल्सर हो गया हो, तो भी ये इसका फांट अगर आप लगातार पंद्रह से बीस दिन पिएंगे तो आपको अत्यंत लाभकारी और चमत्कारी प्रयोग प्रकाश में आएगा। प्रमेह रोग हो गया हो, किसी भी प्रकार का प्रमेह हो, जो आजकल लड़कों को जो है रात्रि के समय जो है वीर त्याग हो जाता है, उसमें भी इसकी पत्ती का पत्ती ले लीजिए, सुखाकर चूर्ण बना लीजिए, एक चम्मच सवेरे और एक चम्मच शाम को खाने से इसमें अत्यंत चमत्कारी लाभ प्रतीत होता है। महिलाओं को जो मासिक धर्म अधिक मात्रा में आ रहा हो तो भी इसका पत्ती का काढ़ा बनाकर पिलाने से बहुत लाभ होता है। ये बहुत काम का पौधा है मित्रों, बहुत चमत्कारी पौधा है ये कचनार का। मुँह में किसी प्रकार के छाले हों, दांत हिलते हों, दाढ़ हिलती हो, दाढ़ में तकलीफ़ हो, तो इसकी कली का, फूल का या पत्ती का काढ़ा बनाकर इससे कुल्ला करने से गले के छाले, मुँह के छाले, दांतों का हिलना, दांतों के दाढ़ में दर्द, ये सब ठीक हो जाता है। इसकी लकड़ी को जला लीजिए, लकड़ी को जलाने के बाद इसका मंजन बना लीजिए। मंजन से अगर आप करेंगे तो मुँह में कभी छाले नहीं होंगे, कभी दांत आपके हिलेंगे नहीं और मजबूत, मजबूती प्रदान करेंगे। इसके पाँचों भाग ले लीजिए, फूल, इसकी जड़, पत्ती और इसकी छाल। जड़ ना ले सकें तो छाल ले लीजिए और इसकी छाल को, फूल को, पत्ती को बारीक पीस के पाउडर बना के रख लीजिए। एक चम्मच सवेरे और एक चम्मच शाम को या तो शहद से खाएँ या पानी से खाने से आपके शरीर के जितने भी फैट है आपके शरीर में, जो फैट की मात्रा अधिक हो गई हो, मोटापा अधिक बढ़ गया हो, चर्बी बहुत ज़्यादा हो शरीर में, ये पूरी चर्बी को खींच के मल के द्वार से बाहर निकाल देता है। ये इसका विशेष गुण है जो मोटापा घटाने के लिए इसका बहुत अच्छा प्रयोग है। अगर इसके फूल ना मिले तो इसकी केवल छाल है, छाल को ले लीजिए और छाल को उबाल कर रख लें और उबाल के रख के इसका अगर हम फांट पिएँ तो भी बहुत लाभकारी है। या अगर नहीं मिलता हो तो उसकी आपके छाल सुखा के पाउडर बना के पत्ती का और छाल का रख लीजिए। उसका प्रयोग करने से आपके शरीर की जितनी भी चर्बी, एक्स्ट्रा चर्बी, ऐसा नहीं होगा कि आपकी पूरी चर्बी बाहर निकल जाए। आयुर्वेद में एक ये बड़ा चमत्कारी चीज़ रहती है, जितनी आवश्यकता शरीर को उतनी तो रहेगी, परंतु जो एक्स्ट्रा है वो सब आपके शरीर से ही बाहर निकाल देगी। इसी प्रकार से वात रोग जिनको है, कफ वात रोग, जिनके पैर में घुटनों में सूजन हो जाती है, चलने में बहुत तकलीफ़ होती है, इसको वात रोग बोलते हैं, कफ वात रोग। एक गर्मी से होता है, एक ठंडी से होता है। ठंडी के दिनों में जिनको ज़्यादा तकलीफ़ होती है वो ठंड वाला रोग होता है। तो इसकी पत्ती ले लीजिए और छाल ले लीजिए, इनको सबको इकट्ठा करके चूर्ण बना लीजिए और एक चम्मच सवेरे, एक चम्मच दोपहर, एक चम्मच शाम को खाने से ये हमारे जो घुटनों में, जांघों में, कमर में जो भी फैट इकट्ठा हो गया है वो भी मल द्वार से ये बाहर निकाल देती है। इसमें सबसे बड़ा गुण यही है कि ग्राही है ये। शरीर के जितने भी रोग हैं उनको खींच के, उनको ग्रहण करके, शरीर के कंचन करके शरीर से ये रोगों को बाहर करता है, चाहे लीवर में हो, चाहे किडनी में हो, चाहे खून में हो, कोई सा भी रोग हो, ये अकेला पौधा ऐसा है मित्रों कि आपके समस्त रोगों को शरीर से बाहर निकाल देगा। कई लोग कई फ़ोन आते थे मेरे पास कि आप कुछ ऐसा पौधा बताइए कि जो एक ही बार में हमारे शरीर को निरोग कर दे। तो मैं इस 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 पौधे की फ्लावरिंग स्टेज में आने के लिए बहुत दिनों से रास्ता देख रहा था। फ्लावरिंग स्टेज में आ जाने से आप इसके फूल से इसकी पहचान कर लेंगे। इसकी पत्ती हमेशा ऐसी मिलेगी। माहौल बेल भी होती है, एक अस्तरा होता है, एक पीला पलास होता, पीला कचनार होता है। सबकी पत्ती ऐसी बीच में से कटी हुई दो भागों में मिलेगी। ये सब कचनार की ग्यारह प्रजाति होती है कचनार की। इसमें से ये पाँच छः सात प्रजाति आपको रोड के किनारे मिल जाएगी। ये आपको गुलाबी और सफ़ेद कचनार हमेशा आपको सड़क किनारे वन विभाग ने बहुत लगाया है। आप इसकी छाल भले ना निकालें तो आप इसकी पत्ती का प्रयोग कर लें। छोटी छोटी डगाने फूल हमेशा सूख के खूब गिर जाते हैं ज़मीन में, गिरते ही रहते हैं। उन फूलों को इकट्ठा कर लीजिए और उससे आप गुलकंद बना लें तो भी आपके इससे मेधा शक्ति भी बढ़ती है। बच्चों को अगर आप खिलाएँगे तो आँखों की जलन, आँखों का लालपन, दिमाग में सुस्ती, कमजोरी, पढ़ने में मन नहीं लगना, ये गुलकंद इतनी प्रभावी है। गुलाब की गुलकंद उतने काम की नहीं है मित्रों जितनी ये कचनार की गुलकंद बहुत काम की है। एक और प्रयोग इसका बहुत दुर्लभ है। इसके फूलों का रायता बना के खाने से शुगर में जो, हमारे शुगर में जो तकलीफ़ हो जाती है, शुगर में बढ़ जाती है, उसमें भी ये बहुत काम आता है। इसका एक और प्रयोग है जो बहुत काम का प्रयोग है मित्रों, ये इसके पत्ती का, छाल का और डंडी का, इसका सबका आप काढ़ा बना लीजिए। काढ़ा नहीं बनाए तो पाउडर बना लीजिए। पाउडर बनाकर सवेरे शाम इसके पाउडर खाने से जो हमारी चमड़ी में किसी प्रकार का रोग हो गया हो, स्किन में हो गया हो, या शुगर के कारण जो घाव हो जाते हैं और वो जल्दी अच्छे नहीं होते हैं। शुगर वाले पेशेंटों को अक्सर पाँव में, जोड़ों, उंगलियों के पोरों में जो घाव हो जाते हैं वो अच्छे नहीं होते। तो इसके पाउडर को आप खोपरे के तेल में मिला के जहाँ जहाँ घाव वहाँ लगाएँ और इसके पाउडर को शहद के साथ, अगर शुगर है तो ना खाएँ शहद के साथ, पानी के साथ अगर हम इसका प्रयोग करते रहेंगे तो आपको बहुत चमत्कारी लाभ प्रयोग में प्रभावित होंगे। आपके शरीर के समस्त घाव ठीक हो जाएँगे और शुगर में भी ये रक्त शोधक का काम करती है, इसलिए शुगर में भी बहुत लाभकारी प्रयोग होगा। ये इसका नाम ही कचनार है। आपके शरीर को कोई सा भी रोग हो, भले आपको पता हो ना पता हो, परंतु इसके खाने से हमारी काया को कंचन करता है, निरोगी करता है। ग्राही होने के कारण आपने देखा होगा इसको सोना पत्ती के नाम से दशहरे में दिया जाता है। इसलिए दिया जाता है कि हम उसका कारण तो भूल गए, हमारी भारतीय संस्कृति को हम भूलते चले जा रहे हैं, इससे बहुत सारी चीज़ें हमारी नष्ट हो रही हैं।
ग्राही हो जाने के कारण जब इसकी पत्ती दी जाती है और सोना बोल के दी जाती है कि सोना आप ग्राही हो, आपके पास आए धन दौलत और आए, इसलिए बोलते हैं इसको पर्स में रखिए, संभाल के रखिए। तो ये ग्राही गुणों को पहचाना हमारे आयुर्वेदाचार्यों ने, हमारे मनीषियों ने, पर हम भूल गए हैं और इस भूलने के कारण हम इसको एक साधारण सा पौधा समझते हैं, परंतु ये मित्रों बड़ा चमत्कारी पौधा है, बड़ा अच्छा पौधा है और इसका आप प्रयोग करिए और लाभ उठाइए। नमस्कार मित्रों, मैं पंडित अखिल शुक्ल यूट्यूब के माध्यम से आपको ये जानकारी दी, सबको बताएँ। इस समय फ्लावरिंग स्टेज में है और लाभ पाएँ। नमस्कार मित्रों।